खतरे में पड़ गया महाराज का किला। मध्य प्रदेश में अकेले पड़ गए सिंधिया। अकेले अकेले कहां जा रहे हो? राजगढ़ जिले में जन आशीर्वाद यात्रा में खाली कुर्सियों को भाषण सुनाते सिंधिया। राजगढ़ के बाद शाहपुर में भी सिंधिया का फ्लॉप शो। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव बेहद करीब है। चुनाव आयोग साफ कर चुका है कि 5 अक्टूबर के बाद वो कभी भी चुनाव कराने की स्थिति में होगा और ये चुनाव बहुत कुछ तय करने वाले हैं। राज्य के सीएम शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया का राजनीतिक करियर इन चुनावों के परिणामों पर ही टिका हुआ है। तो कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ के लिए राज्य की सत्ता तक पहुंचने का ये अंतिम मौका है। वैसे जिस तरह से बीजेपी ने शिवराज सिंह चौहान को सीएम पद का उम्मीदवार घोषित नहीं किया है, लेकिन चुनावों में हर जगह वो ही दिख रहे हैं, उसी तरह से कमलनाथ को कांग्रेस ने सीएम उम्मीदवार घोषित नहीं किया है। लेकिन ये तय माना जा रहा है कि सरकार कांग्रेस की बनी तो कमलनाथ ही सीएम बनेंगे। एक तरफ कमलनाथ पूरी ताकत लगा रहे हैं और दूसरी तरफ बीजेपी को सत्ता में लाने वाले सिंधिया हैं, जिन्होंने मार्च 2020 में कांग्रेस से बगावत की थी और कमलनाथ की कांग्रेस की सरकार को गिरा दिया था। सिंधिया इस बार अपने वजूद की लड़ाई लड़ रहे हैं। ऐसे में चुनाव प्रचार के मैदान में उतरे ज्योतिरादित्य सिंधिया की उस वक्त फसीहत हो गई जब खाली पड़ी कुर्सियों को वो भाषण देते हुए नजर आए। एमपी के राजगढ़ में केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जन आशीर्वाद यात्रा में शामिल हुए थे, लेकिन उनकी सभा से लोग गायब थे, जिसके बाद सिंधिया के भविष्य को लेकर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। तो कैसे सिंधिया के सितारे दिखाई दे रहे हैं गर्दिश में, इस पर करेंगे विस्तार में चर्चा। मैं हूं सुरभि राजपूत, आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। क्या मध्य प्रदेश में नहीं चल रहा है सिंधिया का जादू? सिंधिया को लेकर लोगों में है नाराजगी। क्या सिंधिया को सबक सिखाने का मन बना चुकी है एमपी की जनता? क्या अपना किला भी नहीं बचा पाएंगे सिंधिया? मध्य प्रदेश में इस साल के आखिर में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर राजनीतिक बयानबाजी का दौर जारी है। इसी क्रम में एमपी के राजगढ़ में केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया जन आशीर्वाद यात्रा में शामिल हुए। इस दौरान सिंधिया ने कांग्रेस पर निशाना साधा, लेकिन उन्हें सुनने के लिए वहां पर लोग ही नहीं थे, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। राजगढ़ में सिंधिया की गजब बेइज्जती जनता ने कर दी है। आप भी देखिए ये वीडियो।
के बजाय उस पर पूर्ण रूप से प्रहार करने का कार्य किया और दो महीने बाद यही विपक्ष के नेता अस्पताल के बाहर खड़े हो गए लाइन के अंदर लगाने के लिए ठका ठक ठका ठक। मेरे अन्नदाताओं की हम बात करें, जिस मध्य प्रदेश में किसान ऋण माफी की बात की थी,
इस, इस समय भयंकर बारिश हो रही है।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी ने।
बीजेपी सत्ता में वापसी के लिए राज्य में जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रही है। 14 सितंबर को यात्रा शाजापुर जिले के ग्राम साधनखेड़ी पहुँची थी। उसमें केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया भी पहुँचे थे। शाजापुर जिले में दो सभाओं को सिंधिया ने संबोधित किया था, लेकिन यहाँ भी सिंधिया को बेइज्जती का ही सामना करना पड़ा। यहाँ भी सिंधिया की सभा में खाली कुर्सियाँ नजर आई। शाहपुर का वीडियो भी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। इस वीडियो पर लोगों ने जमकर टिप्पणी भी की। आपको भी दिखाते हैं सिंधिया की सभा का ये वीडियो।
राम की खाते हैं और मंदिर यही बनाएँगे, परंतु ये तारीख नहीं बताएँगे। नरेंद्र मोदी जी जब आपके आशीर्वाद से सरकार में आए तो नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि।
ग्वालियर राजघराने से ताल्लुक रखने वाले सिंधिया ग्वालियर चंबल इलाके में कांग्रेस पार्टी का मजबूत चेहरा थे। वहां कांग्रेस का कोई नेता सिंधिया की लाइन क्रॉस नहीं कर पाया। 2020 में सिंधिया और उनके समर्थकों का कुनबा कांग्रेस छोड़ बीजेपी में चला गया। सिंधिया की बगावत ने ही 2020 में कमलनाथ की सरकार गिरा दी थी, जिसके बाद राज्य में उन्हें कांग्रेस ने गद्दारी के खिताब से नवाजा है। लेकिन चुनाव नजदीक आते आते उम्मीद के मुताबिक बीजेपी के भीतर पुराने और इन नए भाजपाइयों के बीच तनातनी शुरू हो गई है। नतीजे में सिंधिया समर्थकों ने मैदान छोड़ना भी शुरू कर दिया है। सिर्फ ग्वालियर संभाग ही नहीं बल्कि मध्य प्रदेश के अलग-अलग इलाकों से पिछले छह महीने के दौरान 40 सिंधिया समर्थकों ने वापस कांग्रेस में घर वापसी कर ली है। जाहिर है ये हालात सिंधिया को चुभाने वाले होंगे। अपने पीछे से समर्थकों के खिसकने से सिंधिया का बीजेपी में वजन कम हुआ है। सिंधिया इसे सामान्य घटना मानते हैं। कहते हैं कि चुनाव नजदीक आने पर यदि कोई व्यक्ति अपने टिकट को लेकर आशंकित होता है तो उसे जहां भरोसा दिया जाएगा वो वहां चला जाएगा। सिंधिया इसे सहज आवागमन मानते हैं, लेकिन वो ये याद दिलाना नहीं भूलते हैं कि 18 साल बाद विधायक बने कई कांग्रेसियों ने सिर्फ उनके समर्थन में पार्टी छोड़ दी थी, जो एक बलिदान है। लेकिन राजनीति में कोई भी बलिदान चीर फलदायी नहीं होता। 2020 में भाजपा में शामिल हुए सिंधिया केंद्र में मंत्री बना दिए गए और उनके कई नजदीकी विधायक शिवराज सरकार में मंत्री। लेकिन 2023 के चुनाव में नए समीकरणों ने सिंधिया का खेल बिगाड़ दिया है। चुनाव से पहले हुए सर्वे में ग्वालियर चंबल संभाग में बीजेपी की स्थिति को खराब बताया जा रहा है। ये सिंधिया के लिए परेशानी और बीजेपी के लिए अवसर की तरह है। शायद यही वजह है कि अब सिंधिया को लेकर लोगों में इस कदर नाराजगी है कि लोग उनकी जनसभा से भी नदारद रहे। साल 2018 के विधानसभा चुनाव में ज्योतिरादित्य सिंधिया कांग्रेस में थे और पूरे चुनाव प्रचार अभियान की कमान ज्योतिरादित्य सिंधिया के हाथ में ही थी। लेकिन बीजेपी में आने के बाद उनका ये रसूख बरकरार नहीं रह पाया। उनके समर्थकों की बेचैनी तब और भी बढ़ गई है। जब बीजेपी ने अपने उनतालीस प्रत्याशियों की पहली सूची जारी की, इस सूची में दो बड़ी घटनाएँ हुई। एक घटना, एदल सिंह कसाना को टिकट दिया गया। कसाना कांग्रेस में रहते हुए सिंधिया के समर्थन में नहीं थे। हालाँकि कमलनाथ सरकार गिराने में वो शामिल हुए थे। उन्होंने भी विधायक पद से इस्तीफा दिया और बीजेपी के टिकट पर उपचुनाव लड़ा, लेकिन हार गए। बीजेपी ने अपने प्रत्याशियों की पहली सूची में उनका नाम घोषित कर दिया। वहीं दूसरी घटना सिंधिया समर्थक रणवीर जाटव के टिकट कटने की है। रणवीर जाटव दो में गोहद विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस के विधायक चुने गए थे, लेकिन जब सिंधिया के नेतृत्व में कांग्रेस विधायकों ने बगावत की और इस्तीफा दिया तो उसमें रणदीप जाटव भी शामिल थे। उन्हें भी उपचुनाव में बीजेपी ने टिकट दिया, लेकिन वो जीत नहीं सके। अब जब बीजेपी ने अपनी पहली सूची जारी की है तो उसमें से रणवीर जाटव का टिकट काट दिया गया है। उनकी जगह पार्टी के वरिष्ठ नेता लाल सिंह को टिकट दिया गया है। अब उपचुनाव हार चुकी सिंधिया समर्थकों में तो बेचैनी है ही, लेकिन जो अभी विधायक है वो भी चिंता में डूबे हुए हैं, कहीं उनका भी टिकट नहीं कटने वाला। Jyotiraditya Scindia ने बीजेपी की राजनीति अभी अभी शुरू की है, लेकिन संघ और बीजेपी की दो पीढ़ियों ने तो राजमहल का विरोध करते हुए ही अपनी जमीन तैयार की थी। ग्वालियर के नरेंद्र सिंह तोमर और नजदीक ही डाबरा से आने वाले नरोत्तम मिश्रा मध्य प्रदेश की सियासत के बड़े नाम हैं। कांग्रेस पार्टी के भीतर इस इलाके में भले सिंधिया का वीटो चलता रहा हो, लेकिन बीजेपी में उनकी वो स्थिति नहीं रही। पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व भले ही उन्हें बड़ी जिम्मेदारी देना चाहता हो, लेकिन स्थानीय नेतृत्व सिंधिया को लेकर नाराज है। सिंधिया भी इस बात को अच्छे से जानते हैं। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव करीब आते ही सिंधिया समर्थकों ने भी घर वापसी तेज कर दी है। 2020 में सिंधिया जब बीजेपी में शामिल हुए थे तो उनके कई समर्थक भी बीजेपी में शामिल हो गए थे, लेकिन बीजेपी में उपेक्षा होती देख अब ये सिंधिया समर्थक कांग्रेस में घर वापसी कर रहे हैं। दरअसल 2018 के विधानसभा चुनाव में जीत के बाद सत्ता में आई कांग्रेस को 2020 में सिंधिया के अपने समर्थक विधायकों के साथ बीजेपी में जाने के बाद सत्ता से बेदखल होना पड़ा था। वहीं अब 2023 के विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस सिंधिया को घेरने का कोई भी मौका नहीं छोड़ रही है। जिस रफ्तार से सिंधिया समर्थक उनका साथ छोड़ रहे हैं, उसे देखकर तो यही लगता है कि सिंधिया अकेले ही बीजेपी में रह जाएंगे और उनके सारे समर्थक घर वापसी कर कांग्रेस को मजबूत करेंगे। ये वीडियो आपको हमारी कैसे लगी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। नमस्कार।